हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं हूं आशीष कुमार और स्वागत है आपका एक बार फिर से तहे दिल से Generalknowledgewallah चैनल में। दोस्तों, Indian Constitution and polity का पार्ट टू का क्वेश्चन, Quiz टाइप क्वेश्चन आप लोग के सामने फिर से एक बार लेके आया हूँ। दोस्तों, Quiz खेलने में तो मज़ा आता ही दोस्तों, एकदम केबीसी जैसा फील आता होगा। दोस्तों, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट तो है ही, ऊपर से इस तरीके से अगर हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो हमको ज़्यादा याद रहता है। दोस्तों, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं भी स्टूडेंट हूँ, तो मेरा एक्सपीरियंस है कि इस तरीके से पढ़ने से क्वेश्चन ज़्यादा याद रहता है। एग्जाम में हम क्वेश्चन को भूलते नहीं हैं, ऑप्शन देखते के साथ हम वहाँ खुशी-खुशी से क्वेश्चन को सही करके आ जाते हैं। तो दोस्तों, आज का जो क्वेश्चन है वो बिना बातों के साथ स्टार्ट होता है। आज का क्वेश्चन नंबर वन, पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा। पहला प्रश्न, the first state in India to implement Panchayati Raj system was. Panchayati Raj व्यवस्था लागू करने वाला भारत का पहला राज्य था, यानी पंचायती राज का जो व्यवस्था है वो पहला जो भारत का कौन सा राज्य है वो इम्प्लीमेंट किया था, यानी लागू किया था। तो दोस्तों, इसका ऑप्शन हम आपके सामने रखते हैं। ऑप्शन है ये, A Rajasthan, B Punjab, C Gujarat and D Uttar Pradesh. और आपका समय शुरू होता है अब। जी हाँ दोस्तों, और इसका सही आंसर है राजस्थान। तो राजस्थान ही एक जो राज्य था वो सबसे पहले पंचायती राज जो था वो लागू किया था। तो दूसरा क्वेश्चन आज के लिए आपके सामने ये रहा। Question number two, which of the following article empowers the president to call for joint sitting of both houses? निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार देता है? समझ गए दोस्तों, और इसका ऑप्शन है आप लोगों के सामने ये, A article 102, B article 101, C article 108 and D article 110 यानी 110 अनुच्छेद। दोस्तों, आपका समय शुरू होता है अब, और इसका सही आंसर है आर्टिकल 108। दोस्तों, आज मेरे शायद लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, इसलिए सही से लगता है एनिमेशन नहीं आ रहा है, इसलिए मैं कल वीडियो नहीं कर पाया था, लेकिन फिर भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, हमारा Quiz तो इसी तरीके से चलता रहेगा। दोस्तों, तो इसका सही आंसर है आर्टिकल 108। तो 108 जो आर्टिकल है, अनुच्छेद है हमारा संविधान का, वो एम्पावर करता है, यानी राष्ट्रपति को दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार देता है। जी हाँ दोस्तों, आज का क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों के सामने ये रहा। Question number three, which among the given exercised the most profound influence in framing the Indian Constitution? निम्नलिखित में से किसका भारतीय संविधान के निर्माण में सबसे गहरा प्रभाव पड़ा? और आपके ऑप्शंस हैं ये, A US constitution, B British constitution, C Irish constitution and D the government of India act 1935। और आपका समय शुरू होता है अब। जी हाँ दोस्तों, और इसका सही आंसर है option number D, the government of India act 1935। यही है जो भारतीय संविधान के निर्माण में इसका सबसे गहरा प्रभाव पड़ा था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर आज के लिए आप लोगों के सामने ये रहा। The committee appointed in 1977 to review working of the Panchayati Raj was chaired by. 1977 में पंचायती राज के कामकाज की समीक्षा के लिए नियुक्त समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? और आपके ऑप्शंस हैं ये, A Ashok Mehta, B Balwant Rai Mehta, C K N Katju and D Jagjivan Ram. और आपके समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है option number A Ashok Mehta. जी हाँ दोस्तों, अशोक मेहता 1977 में जो पंचायती राज के कामकाज की समीक्षा के लिए नियुक्ति समिति की अध्यक्षता को संभाला था, इनके द्वारा ही की गई थी। जी हाँ दोस्तों, आज का क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा। All doubts and disputes in connection with election of the president are inquired into and decided by. राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में सभी संदेहों और विवादों की जांच और निर्णय खालिस्तान द्वारा किया जाता है। आपके ऑप्शंस ये रहे, A the Supreme Court, B the Election Commission and C the Parliament and D Prime Minister. आपका समय शुरू होता है अब।
और इसका सही आंसर है option number A, the Supreme Court. जी हाँ दोस्तों, इसका जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है तो उसमें संदेह जो होता है और विवाद जो होती है उसको जांच और निर्णय सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर से निकाला है। ये क्वेश्चन दोस्तों ये आता है, ऐसे क्वेश्चन ही आते हैं, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। और एक बार आप पढ़ लो ना सही से, एक बार आप सोच लो ना, आपको हमेशा याद रहेगा। दोस्तों इसी बात के साथ अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने ये रहा। Which among the given is not a Panchayati Raj institution? निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज संस्था नहीं है? और आपका ऑप्शंस ये रहा। ए ग्राम पंचायत, बी ग्राम सभा, सी ग्राम cooperative society and D न्याय पंचायत। पंचायत। जी हाँ दोस्तों, आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है option number C, gram cooperative society. Question number seven आप लोग सामने ये रहा। From the constitution of which country the provision of federal was borrowed while framing the constitution of India? Bharat के संविधान की रचना करते समय संघ का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया था? यानी प्रोविजन ऑफ फेडरेशन कौन से कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया था, बोरोड किया गया था। तो दोस्तों आपका ऑप्शंस हैं ये, A UK, B USA, C Canada and D Switzerland. और आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है कनाडा। जहां दोस्तों जो संघ का प्रावधान था वो कनाडा का संविधान से लिया गया था। आपका क्वेश्चन नंबर एट आज के लिए आपके सामने ये रहा। How does the Constitution of India describe India as? Bharat का संविधान भारत को किस प्रकार वर्णित करता है? Options A, a union of state, a union of state, B a federation of state and union areas, C Bharatvarsh and D a federated nation. आपका समय शुरू होता है अब।
और इसका सही आंसर है अ यूनियन ऑफ स्टेट। तो भारत का संविधान भारत को a union of state, state राज्यों का जो यूनियन है उसको इस प्रकार वर्णित करता है। दोस्तों आज का question number 9, which one of the following schedules of the Constitution of India has fixed the number of members of the Rajya Sabha to be elected from each state? Bharat के संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किस एक ने प्रत्येक राज्य से निर्वाचित होने वाले राज्यसभा के सदस्यों की संख्या निर्धारित करती है? आपका ऑप्शंस ये रहा, A fifth schedule, B third schedule, C sixth schedule and D fourth schedule. आपका समय शुरू होता है अब। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर है option number D fourth schedule. दोस्तों मैं ऑप्शंस ये इंग्लिश में इसलिए लिखता हूँ क्योंकि अगर इंग्लिश वाले तो इंग्लिश जानेंगे ही, और अगर जो हिंदी में पढ़ाई की है जैसे पांचवी सूची ऐसे, तो वो, वो जो है ना इस तरीके से वो थोड़ा सा तो हिंदी इसका इंग्लिश वर्ड जान सके। ठीक है दोस्तों, इंग्लिश वर्ड जान सके ताकि वो दोनों भाषाओं में जान सके, ताकि वो कोई बोल रहा हो तो वो समझ सके। दोस्तों ये जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 आज के लिए आप लोग के सामने ये रहा। A money bill passed by the Lok Sabha can be held up by the Rajya Sabha for how many weeks? Lok Sabha द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा कितने सप्ताह तक रोक सकती है? आपका ऑप्शंस ये रहा, A 2, B 3, C 4 and D 5। मतलब कितने सप्ताह तक रोक सकती है? 2, 3, 4 या 5। आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है 2, यानी 2 सप्ताह तक लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा 2 सप्ताह तक रोक सकती है। दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर 11 आप लोग सामने ये रहा। Who among the following said that the preamble of the Indian Constitution is the keynote of the Constitution? निम्नलिखित में से किसने कहा था कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान का मुख्य बिंदु है? Most important question for exams, for competitive exams, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। दोस्तों आपका ऑप्शंस ये है, A Ernest Barker, B Jawaharlal Nehru, C doctor Ambedkar and D Nelson Mandela. आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है ए अर्नेस्ट बार्कर। जी हाँ दोस्तों, अर्नेस्ट बार्कर ही बोले थे कि संविधान, भारतीय संविधान जो है प्रस्ताव, भारतीय संविधान की प्रस्तावना जो है वो संविधान का मुख्य बिंदु है, मतलब the keynote of the constitution of Indian constitution. जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आज के लिए ये रहा। Which article of the Constitution of India deals with the fundamental duties? Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? जी हाँ दोस्तों, आपका ऑप्शन ये रहा, A article 32, B article 50, C article 51, D article 51 A. आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है आर्टिकल 51 ए, अनुच्छेद इक्यावन का ए जो है वो मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है, फंडामेंटल ड्यूटीज से। दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर 13 आप लोग के सामने ये रहा। The directive principle of state policy have been adopted from. राज्य के नीति निदेशक तत्वों को कहाँ से अपनाया गया है? Options A US constitution, B Irish constitution, C French constitution and D Canadian constitution. मतलब राज्य के जो नीति निर्देशक directive principle of state policy ये कौन से कॉन्स्टिट्यूशन से, कहाँ, कौन किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से अपनाया गया है, अडॉप्ट किया गया है। तो आपका समय शुरू होता है अब। और इसका सही आंसर है option number B Irish constitution. जी हाँ दोस्तों, तो आयरलैंड का जो संविधान है वहाँ से the directive principle of state policy को अडॉप्ट किया गया है। Question number 14, the ex officio chairman of the council of state is. राज्यों की परिषद के पदेन अध्यक्ष हैं। Options speaker means speaker of the Lok Sabha, B vice president, C deputy speaker, D deputy chairman. आपका समय शुरू होता है अब।
और ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, वाइस प्रेसिडेंट, मतलब जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है काउंसिल ऑफ स्टेट का वो वाइस प्रेसिडेंट है, होते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 आज का लास्ट क्वेश्चन ये रहा। Article 19 of the constitution of India contains, Bharat के संविधान के अनुच्छेद 19 में शामिल है। Options A 9 fundamental freedoms, B 8 fundamental freedoms, C 7 fundamental freedoms, D 6 fundamental freedom. और आपका सही जो समय है वो स्टार्ट होता है। और इसका सही आंसर है option number D 6 fundamental freedoms. जी हाँ दोस्तों, तो आज जो मैंने देखा कि एनिमेशन में जो, जो घड़ी टिक टिक कर रही है उसमें उसका आवाज़ सही से नहीं आ रहा है, लेकिन वो घड़ी सही से चल रहा है। तो दोस्तों इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग Quiz उसी तरीके से खेले, अच्छे से खेले। दोस्तों क्वेश्चन का लेवल कैसा है, एकदम एग्जाम वाला है। जो डिफेंस है, एयर जैसे एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, और जो ये सी डी एस वाला भी हो गया, तो ये इसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। और जैसे एसएससी का सी एच एस एल हो गया, वो ये ऐसा क्वेश्चन उसमें बहुत ज़्यादा आता है। एम टी एस हो गया, एक आध क्वेश्चन लेकिन आते हैं, और लेकिन सी एच एस एल में ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और डिफेंस में ये क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। और कई तो हमारे प्रीवियस ईयर, मेरे पास प्रीवियस ईयर है पे उसका क्वेश्चन इसमें डाला हुआ है। दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं, तो आपको ये याद रखना चाहिए और आपको ये जानकारी भी रखनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके बताओ। और अगला वीडियो अगर देखो, जैसे मैंने बोला कि 6 फंडामेंटल फ्रीडम्स, यानी लेकिन आपको पता नहीं है कि 6 फंडामेंटल फ्रीडम्स, तो अगर आप ऐसे पे वीडियो चाहते हो तो मैं एक पॉइंट बाय पॉइंट लिख के आऊँगा और आपको समझाऊँगा। अगर ऐसा वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट करो, मैं ऐसा वीडियो बनाऊंगा, तभी तो मेरा, लेकिन अगर आप कमेंट नहीं करोगे तो मुझे कैसे पता चलेगा। तो कमेंट करो कि वीडियो कैसा लगा और आपका कैसा वीडियो चाहिए, कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए, कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन चाहिए, आप कमेंट करो, मैं हाजिर हूँ। दोस्तों इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thanks for watching for today. Thank you दोस्तों।